ऐसी घटनाएं जिन पर आप यकीन नहीं करेंगे लाइफ में कई बार ऐसी चीजें हो जाती हैं जिनके उपर भरोसा करना हर किसी के बसकी बात नहीं होती कई बार कुछ लोग आपको अपनी सची घटना के बारे में बताते रह जाएंगे लेकिन लोग कहां यकीन करते हैं ये दुनिया मानती है सबूत और इसमें चोकाने वाली बात भी नहीं है आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसी अतरंगी चीजे लेकर आए हैं जिनने देखकर आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे ओ माई गॉड ऐसा भी होता है क्या बस आपने इस शांदार वीडियो को अंत तक देखते रहना है तो बिना एक भी पलदेरी किये चलिए शुरू करते हैं ये आज की शांदार वीडियो अब आप जो देखने जा रहे हैं उसे शायद ही आपने कभी देखा हो क्योंकि यूं तो वेलूगा वेल को काफी नौट ही समझा जाता है लेकिन यहां तो इस वेल ने एक अलग ही मिशाल पेस कर दी क्योंकि जब ये महिला इस वेल को देख रही थी तब ही अचानक से इसका फोन हाथ से चूट कर पानी में गिर गया जिसकी बजह से ये महिला काफी पैनिक होने लगी लेकिन तब ही वेल उगा वेल ने उस फोन को अपने मुह में दवा कर उस महिला को पकड़ा दिया जो की बाकई में काफी शांदार नजारा है क्योंकि इस तरह की सिचुएशन में आप उम्मीद बिल्कुल नहीं कर सकते कि कोई एनिमल आपकी इस तरह से मदद करे और आपकी इस खास जरूरत को समझ ले और आपको आपकी मन्चाही चीज ला कर दे दे क्यों बिल्कुल सही कह रहे हैं न हम अब आप जरा इस सर्फिरे जू करमचारी को ही देख लीजिए माना की कई बार ऐसा होता है कि आप जिनके साथ रहते हूँ उनके साथ आपका काफी अच्छा रिष्टा हो जाता है चाहें वो जानबर ही क्यों नहों लेकिन अब ये बात भी तो सही नहीं है कि आप उस रिष्टे में ये भी भूल जाएं कि सामने वाला कौन है पैर पठक कर उसे लड़ाई के लिए चैलेंज कर रहा है शायद ये भूल गया है कि कुई भी जीब अपना बेसिक नेचर नहीं बगलता ऐसे में अगर टाइगर ने डर से ही सही लेकिन इस पर हमला कर दिया तो इसकी सारी इरोपंती निकल जाएगी शातिर चोर पर भी कुछ समझ नहीं पाया ये महतरमा दुकान के पैसे चुकाते हुए बायन की बोटल को इस तरीके से छुपा लेती है कि शौप कीपर को ये बात पता तक नहीं चलती क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है अगला है बेशर्म बंदर दोस्तों ये बंदर इंसानों से भी आगे निकल चुकी है जो चीज इंसान नहीं कर सकता वो इन्होंने करके दिखा दिया इस योगा टीचर की वीडियो को रिकॉर्ड करते समय ये बंदर अचानक से कहीं आ जाती है और बुश ट्रेनर के कपड़ों को इस तरीके से खीचना शुरू कर देते हैं जिसे देखकर ट्रेनर भी शर्मा जाती है और डरने लगती है खैर दोस्तों अब तो भगवान ही जाने इस बंदर को आखिर उस ट्रेनर से क्या चाहिए था जो ये ट्रेनर के सिर्फ कपड़े खीचने में लगा हुआ था तो अब आप ही हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताईए कि आखिर ये बंदर इस ट्रेनर से क्या चाहते होंगे फन विदे गेस्टर परकरती का बाकई में कोई तोड नहीं है क्योंकि परकरती में अपने अंदर ऐसे ऐसे रहस्य चुपा रखे हैं जिन से पार पाना इंसान के बूते की बात नहीं है ये पार्क गेस्टर इतना मशुहूर है कि दुनिया भर से लोग यहां पर आते रहते हैं आखिर जमीन से निकले इस नेचुरल फबारे का लुफ्त भला को नहीं उठाना चाहेगा अब जरा इन महतरमा को ही देख लीजिए जो बड़े ही इतमिनान से इसका मजा ले रही थी लेकिन तभी एक जोर का फबार आया और मैडम को उड़ा कर जमीन की धूल चटा गया इसने तो मैडम का सारा मजा ही किरकरा कर दिया खैर इस लड़की को कितनी चोटाई होगी इसका अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं क्या आपने सीगल को चोरी करते हुए देखा है यह सीगल शान तरीके से धीरे धीरे इस दुकान में घुश जाता है जैसे यह इंकन टेक्स की तरह रेट डालने आया हो यहां लेकिन देखते ही देखते यह अपनी चोच में चिप्स का पैकेट दबा कर फुर्ती से बहां से भाग जाता है ओ माइ गॉड़ सच में यह तो बहुत चैला ठिकला और आप मिलिए गुश सहल बंदर से अब ज़रा आप अपनी नजर इस शैतान बंदर पर डालिए क्योंकि अक्सर आप लोगों ने बंदरों को दूसरे का समान लेकर भागते हुए दिखा होगा लेकिन यहां तो यह बंदर एक छोटे से बच्चे को ही घसीटर ले जाने की कोशिस कर रहा था जैसे कि आप खुदी देख सकते हैं कि किस तरह यह बंदर आता है और तुरंत इस बच्चे को घसीटते हुए अपने साथ ले जाता है अब इस बच्चे का तो हमें पता नहीं लेकिन अगर हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ होता तो हम जिंदगी बर किसी बंदर के नजदीक न जाते दा टैंक क्रेश शहर में टैंक चलते हुए देखना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि जब तक आपके शहर में कोई बड़ा हाथसा नहीं हो जाता तब तक इस तरह का नजारा आप भूली जाएए लेकिन यहां पर ये टैंक ना सिर्फ रोड पर आया बलकि रोड के साइड में मौदूद ट्रैफिक लाइट से टक कर भी खा गया और ऐसे हैरान करने वाले नजारे को लोगों ने अपने कैमरे में रिकार्ड कर लिया जिसके बाद ये वीडियो काफी ज्यादा बाइरल हो गई क्योंकि अगर ये रिकार्ड ना किया गया होता तो कोई भी इस पर बिश्बास नहीं कर पाता कि ट्रैफिक लाइट से लड़ने वाला कोई और नहीं बलकि एक टैंक था कमाल करते हैं अब दोस्तो हमारे भारत के बैंगलोर्ड में मौझूद एक जू का नजारा देखी जहां इस तेंदुए ने गुस्से में आकर काफी भयानक तरीके से यहां से भाग निकलने की कोशिश की वैसे तो हमने कई सारे एनिमल स्केप्स देखे हैं लेकिन इतना एग्रेसिव किसी जानबर को देखना काफी हैरान करने बाला है क्योंकि ये तेदुए अपने सामने आने बाले किसी भी शक्स पर हमला कर रहा था जो कि आप इस वीडियो में साब साब देख भी रहे हैं और ये इतना गुस्से में था कि इसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था ऐसे में इतने सारे लोगों पर हमला करने के बाद अंत में लगवक दस घंटों की मसकत के बाद इसे बड़ी मुश्किल से पकाई लिया गया क्योंकि इतने गुस्से में ये कई सारे लोगों की जान भी रह सकता था है ना खातरना अगला है दस सर्वाइवर यूँ तो आप लोगोंने कई सारे नियर डेथ एक्सपीरियंस देखे होंगे जहां लोग मोत को मात दे कर जिन्दा बापस लोड जाते हैं लेकिन अब आप हमारी इस वीडियो को देखिए जहां चाइना के ट्रैफिक में एक कार खड़ी थी तभी एक बड़ी सी लोहे की रोड कार के ठीक उपर गिर जाती है जिसकी बज़े से उस कार का पूरा कचूमर बन जाता है और हर किसी को लगने लगता है कि ड्राइवर नहीं बच पाएगा लेकिन तभी चमतकार की तरह ड्राइवर कार के शीशे से बाहर निकलता है जिसे देखकर बहां मुझूद सभी लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि इतने बड़े हाथ से-से इस तरह बच निकलना कोई आम बात तो है नहीं दोस्तो हमारे इस वीडियो के स्टार को आप बहुत ही शांत सुभाब के व्यक्ति के रूप में जान सकते हैं या आप इन्हें मिस्टर कूल भी कह सकते हैं क्योंकि इन्होंने बाके में कमाल कर दिया सबसे पहली बात तो इतने ठंडे मौसम में गिरती हुई बर्फ में खड़े होकर रिपोर्टिंग करना स्टूडियो में बैट कर टिपणी देने से लाट गुना मुश्किल है क्योंकि लाइब जाकर रिपोर्टिंग करना अपने आप में काफी बड़ा चैलेंज है और वो भी ऐसे ठंडे अलाके में और ये रिपोर्टर इस चैलेंज को भली भाती पूरी तरह से पूरा कर रहा है तभी न जाने अचानक से एक बर्फ अटाने वाली गाड़ी आती है और इसकी बज़े से पूरी बर्फ इस रिपोर्टर के उपर एक शावर की तरह गिर जाती है जिसकी बज़े से बहां मौजूद सभी लोग शौक्ड रह जाती है क्योंकि इस तरह से किसी रिपोर्टर के साथ होने के बाद भी वो कभी भी अपनी रिपोर्टिंग कंटीनियू नहीं करेंगे लेकिन ये रिपोर्टर काफी ज्यादा प्रोफेशनल था इन्होंने बड़े ही शांत सुभाब से अपने काम को जारी रखा जो कि ये दिखाता है कि लोग अभी भी अपने काम के लिए बहुत ज्यादा प्रोफेशनल है और उन्हें बागी चीजों से कोई मतलब नहीं है चाहें माइनस 10 डिगरी में उनके उपर बरफी क्यों ना गिर जाए दोस्तों बड़े बड़े जानबोरो को ट्रेन करने के लिए बकाइदा ट्रेनर मौजूद होती है इस वीडियो में एक ट्रेनर लाइन को ट्रेन कर रहा था तब ही अचानक उसके पीछे से लेपर्ड इस ट्रेनर पर हमला करने की नियत से भागता हुआ उसकी तरफ आने लगा लेकिन शायद एक ट्रेनर को ये ट्रेनर बहुत ही अच्छा लगता था तब ही तो उसने इस लेपर्ड को ट्रेनर पर हमला करने से रोका और उस व्यक्ति की जान बच गई सच में अगर ये टाइगर बीच में आकर इस लेपर्ट को समय पर नहीं रोपता तो ये लेपर्ट अपने ट्रेनर की जान एक जटके में ले सकता था कितने बफादार होते हैं जानबर कैमरामेन कार अक्सिडेंट दोस्तो ये एक ऐसे कैमरामेन की कहानी है जिसका तालुक अमेरिका के लास एंजलेस से है ये एक मेडिया रिपोर्टर थे जो की सडक पर खड़े होकर ट्रैफिक जान की रिपोर्टिंग कर रहे थे अचानक इन्हें इनके कैमरामेन की तरफ से इशारा हुआ कि सर पीछे खत्रा है और ये तुरंत अपनी जगह से हट गए और जहां पर ये खड़े थे ठीक उसी जगह से एक बेकाबू कार स्पीड से गुजरी दोस्तो अगर ये अपनी जगह से ना हट ते तो ये गाड़ी इस कैमरामेन को अपने नीचे रोंते हुए आगे चली जाती लेकिन इनके कैमरामेन के समय से इन्हें सतर्क करने की बज़े से इनकी ज़ान बच गे इसके बाद इस सक्ष ने अपना बुलेटिन जारी रखा सच में ये कैमरामेन बहुत ही बहाद उठा जो की बाल-बाल मरने से बचने के बाद भी अपना बुलेटिन जारी रखता है दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपको इन में से कौन सी वीडियो के लिए सबसे ज्यादा पसंद आई हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो कि बिल्कुर फिरी होता है